गरीबी की जंजीर को तोरने का एक ही रास्ता है और वो है नौकडी Hello Good Morning Welcome to Abhishek Coaching Services यानी ACS मैं आपका स्वागत है Master Notes and Smart Video Coaching हम प्रोवाइड करते हैं और मैं हम जानते हैं इस वीडियो में तो आएए दूर करते हैं आप लोग के confusion को तो सबसे पहले जो confusion है कि लोको पालेट बनने के लिए minimum qualification क्या सब होना चाहिए तो मैं आपको बता दू लोको पालेट का जो post है वो ITI level के student के लिए है और भी बहुत सारे courses होते हैं जो कि ITI के साथ भर सकते हैं फॉर्म लेकि यह जो course है वो में रूप से वो ITI के student के लिए है तो ऐसे बहुत सारे student के मन में सवाल उरता है कि हो सकता है आने वाले दिन में इसको change कर दे इसको diploma कर दे या फिर बीटेक कर दे या फिर जो भी हो लोग मैं आपको इस बात को clear कर दूँ यह जो course है यह जो ITI यह जो लोको पालिट का जो post है यह especially ITI के student के लिए है तो ऐसा बिलकुल ना सोचे कि ITI ना कियर के जुश का पॉल टेक्निक है वही कर सकता है दूसरा सवाल metric में कितना percent number चाहिए metric में आपका कितना percent number चाहिए तो ऐसा कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है किसी भी सरकारी नौकडी में फिलाल बात करता हूँ locopilot में कि आपको metric में कम से कम 40%, 50%, 60% पर या 70% होना ही चाहिए ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पर लिखा गया है सिर्वो सिप्क्या आपका metric पास होना ही जरूरी है यहाँ पर percentage कभी दरशाया ही नहीं गया कि इतना percent वालों का ही होगा तो जो भी student metric pass है वो बिलकुल भर रखते ह का number कम होता है percentage कम होता है बहुत सारी लोग उसको भरकाते हैं समझाते हैं कि तुम नहीं हो पता है तुम क्यों कर रहे हैं तो वैसे सबी लोग त्यारी किजिए आपका हो जाएगा अगर आपको किसी भी तरह की कुछ भी problem आती है तो आप मारे WhatsApp पे contact किजिए या फिर आप मे आते रहे है फिर जैसे आपके पास degree आएगी आप किसी निकिसी जरकाई नौकरी में आपका result आजाएगा all the best thank you so much अगर आपको किसी तरह कुछ भी दिक्कत हो तो आप में call कर सकते हैं फोन पर पूछ सकते हैं और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो अगर आप future मे लोको पालिट या फिर डिप्लोमा कर रहे हैं आईटे करने के बाद आप लोको पालिट बने जाफी किसी भी गवर्मेंट जॉब में जाना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बिल आइकन को भी प्रेस कर लिए ताकि इसी तरह की बहुत सार सवालों का जवाब दे दिया होंगा अगर आपके बास किसी और भी कुछ सवाल है तो आप में पूछे फिर अगले वीडियो में उसके बारे में डिसकस करेंगे और थैंक्यू सो मच